देखिए, अब बात करते हैं ऑपरेशन की। जब पैसा आ जाता है तो फिर क्या होता है ना कि ये लगता है कि ये भी ले लो, वो भी ले लो, जो हो सकता है वो कर सकते हैं, यार अपना startup है, अपना business है, हम क्यों नहीं लगा सकते। तो आप ये सोचो आप कैसे कंपटीट कर सकते हो। आपको तो एक माइक्रो नीश निकालनी चाहिए जिसमें आपको वर्क करना था, तो आपका तो कंपटीशन बहुत बड़ा हो गया। कि बात यहाँ पे पैसे की नहीं होती कि आप 99 में बेच रहे हैं या 199 में बेच रहे हैं, वो एक फैक्टर है। लेकिन अगर किसी को क्वालिटी नहीं मिलेगी या किसी को आप पे ट्रस्ट नहीं है तो वो आपसे 99 रुपीज़ भी नहीं देगा। 99 नहीं, आपको वो 1 रुपया भी नहीं देगा, और 1 रुपया छोड़िए, वो आपको फ्री में अपना टाइम ही नहीं देगा। तो hello guys, welcome to this new case study. और इस Case Study में आपको पता लग ही गया होगा कि हम किस चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एक एडटेक का startup जो 17 लैक्स के लॉस में गया, वो कैसे गया और क्या उसके पीछे रीज़न रहा, वो सब कुछ आज डिस्कस होने वाला है। गाइस, 17 लैक्स एक बड़ा अमाउंट होता है और आप अपने business में अगर 17 लाख इन्वेस्ट कर रहे हो, उसके बाद आप फेलियर की तरफ जाते हो, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको इस Case Study से सीखने को मिल सकती हैं। देखो, बहुत सारे लोग सक्सेस स्टोरी शेयर करते हैं जिसमें वो बताते हैं कि हमने ऐसे किया, ऐसे किया और हम यहाँ तक पहुँच गए। लेकिन मेरा मानना यह है आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा एक फेलियर स्टोरी से। फेलियर एक ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत कुछ सिखा के जाता है। लर्निंग हमेशा फेलियर से ही मिलती है। मैं आपके साथ तीन चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ आज। What they are trying to do, वो क्या करना चाहते थे। Second, what they have done, उन्होंने करा क्या। And third, why they got failure. ठीक है, ये तीन स्टेप मैं आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए, ये मेरे नोन्स में एक क्लाइंट थे जिन्होंने मुझे ये सारी चीज़ें अपनी बताई, Case Study बताई जब मैं उनसे मिला marketing पर्पस के लिए। ठीक है, तो उन्होंने पूरा अपना Case Study के बारे में बताया, उन्होंने क्या क्या करा, वो सब आज मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। देखिए, वो एक एडटेक startup बनाना चाहते थे जिसमें वो 6 से 10 क्लास के बच्चों को टारगेट करना चाहते थे। ठीक है, 6 to 10 तक को उन्हें टारगेट करना था। एक उन्हें अपना स्कूल्स को टारगेट करना था जहाँ पे स्कूल्स में जाके वो डायरेक्ट बात करके बच्चों को ये अपना सॉल्यूशन दे सकें। थर्ड थिंग, वो चाहते थे कि स्मॉल बजट में बच्चों तक एजुकेशन को पहुँचाया जाए ऑनलाइन ला के। ठीक है, and the fourth thing is they thought that कि उनके कॉम्पिटिटर कौन है। उनके कॉम्पिटिटर हैं बायजूस हो गया या फिर जितनी भी बड़ी बड़ी एडटेक कंपनी है, वो सब उनको अपना कॉम्पिटिटर मान रहे थे और उस हिसाब से वर्क कर रहे थे। वो क्या बोल रहे थे कि यार देखो, ये सब कंपनीज क्या करती हैं कि ये कंपनीज काफ़ी कॉस्टली सॉल्यूशन देती हैं, हम क्या करेंगे, हम बहुत चीप रखेंगे, 99 199, 299 इस तरीके से प्राइसिंग रखेंगे जिसमें कोई क्यों नहीं लेगा। उनका क्वेश्चन ये था, ठीक है। उनका क्वेश्चन क्या था कि कोई क्यों नहीं लेगा, वो ये करना चाहते थे। अब मैं आपको बताता हूं उन्होंने करा क्या, what they have done. देखो startups में होता क्या है, मोस्टली फ्रेंड्स जुड़ते हैं, आपस में डिस्कस करते हैं और डिस्कशन के बेस पे कुछ डिसीजन लेते हैं। इसमें भी यही हुआ, 3 फ्रेंड थे, 2 नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से थे, मैनेजमेंट से थे और एक था टेक बैकग्राउंड से। अब इन्होंने क्या करा, तीनों ने मिलकर डिसाइड करा कि यार इसमें इतना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, just for example 17 lakhs investment हो रहा है, ठीक है। और उन्होंने फिर क्या करा, डिसाइड करा कि ये 17 लैक्स हम अरेंजमेंट करेंगे आपस में या कोई अपने रिलेशन में ले सकता है और हम इक्विटी कंपनी में बराबर की शेयर करेंगे। ये जो 3 थे, 3 में से एक जो था वो था टेक का, उसने क्या करा, एक ऐप बनाना शुरू कर दी, ठीक है, ऐप बनाना शुरू कर दी इस startup के लिए। सेकंड, ये जो 2 लोग बचे थे, इन्होंने क्या करा, इन्होंने मैनेजमेंट और इन्होंने रिकॉर्डिंग करना शुरू कर दी कंटेंट की, मतलब टीचर्स को हायर करना शुरू कर दिया जिससे ये कंटेंट शूट कर सकें और कंटेंट बना सकें और उसकी एडिटिंग करवा सकें। अप्रॉक्स इन्होंने देखो एप्लीकेशन जो इन्होंने लॉन्च करा, एप्लीकेशन जो इन्होंने बनाया वो एक बार में बन गया, उसका कोई इशू नहीं है, लेकिन उसका मेंटेनेंस और उसका सर्वर कॉस्ट, उसके लिए कोई प्लानिंग नहीं करी। देखिए अब बात करते हैं ऑपरेशन की। जब पैसा आ जाता है तो फिर क्या होता है ना कि ये लगता है कि ये भी ले लो वो भी ले लो, जो हो सकता है वो कर सकते हैं, यार अपना startup है, अपना business है, हम क्यों नहीं लगा सकते। वही गलती इन्होंने करी। इन्होंने क्या करा, एक कैमरा लिया, 1 लाख का उसका कॉस्टिंग था, 3.3 लैक्स के अप्रॉक्स एक इन्होंने टेलीविजन लिया, टच बोर्ड लिया जिससे ये उस पर स्क्रीन पर पढ़ा सकते थे। फिर उन्होंने एक स्टूडियो सेटअप करवाया, उसका कॉस्टिंग 1 लाख के अप्रॉक्स आया। उसके बाद इन्होंने एक ऑफिस लिया जिसका 25,000 मंथली रेंट था। ये सब चीज़ें इन्होंने 6 मंथ के अप्रॉक्स कवर अप करने की कोशिश करी कि 6 मंथ में हम पूरा अपना प्रोडक्ट बना के रेडी कर लेंगे। तो गाइज अप्रॉक्स 8 लाख रुपीस इनके इन्वेस्ट हो गए कंटेंट बनवाने में, मतलब टीचर्स को सैलरीज देने में, शूट करवाने में, वो कंटेंट में, एडिटिंग में, इसमें सब में पैसा इतना इन्वेस्ट हो चुका था 8 लाख रुपीस। तो अगर अब हम मान के चलें ओवरऑल इनकी जो अभी तक की कॉस्टिंग लग गई थी, जबकि इनका प्रोडक्ट रेडी होके आया ही था, मतलब लॉन्च होने ही वाला था, इनकी 14 टू 15 लैक्स का अमाउंट इन्वेस्ट हो चुका था ऑलरेडी। अब इनके पास बच रहे थे 2 लाख रुपीस, जिसका इन्हें करना था marketing. जो 2 लाख रुपए थे वो किसी थर्ड पार्टनर से आने थे, लेकिन क्या हुआ कि वो उस थर्ड पार्टनर ने टाइम पे पैसा देने से मना कर दिया। कुछ इश्यूज आ गए होंगे, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, वो सबके साथ होती है। अब मैं आपको बताता हूँ ये फेल क्यों हुए। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये खाली marketing नहीं करी इसलिए फेल हो गए, नहीं, ऐसा नहीं है, और भी बहुत सारे रीजंस है जिसकी वजह से ये फेल हुए।
पहला रीज़न, एनालिसिस नहीं करा। मार्केट में आपकी ऑडियंस एक्चुअल में मांग क्या रही है और आपकी ऑडियंस है कौन। भाई अगर मुझे कोई startup करना है या मुझे कोई भी काम करना है, सबसे पहले मैं उसको एक स्मॉल लेवल पे करके देखूंगा। आपने क्या करा, आपने कंटेंट भी बना लिया, आपने इन्वेस्टमेंट भी कर दिया, आपने बड़े बड़े इक्विपमेंट्स भी ले लिए, लेकिन आपने उस चीज़ को टेस्ट नहीं करा मार्केट में कि आपके पास एक्चुअल में कितनी ऑडियंस है, कितने लोग आपसे इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो आपने चेक ही नहीं करा। Second thing is documentation. आपके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं था भाई, आपके एथिक्स डिसाइड नहीं थे, आपके पास प्लान ए प्लान बी कुछ भी नहीं था कि अगर मान लीजिए ये प्लान नहीं चलता, मान लीजिए हमारे पास पैसा नहीं आता तो हम क्या करेंगे। इन्होंने करने की भी कोशिश करी, मैं आपको बताता हूँ, इन्होंने एक इन्वेस्टमेंट कहीं और से भी लेने की कोशिश करी कि हम कहीं और से इन्वेस्टमेंट ले लेंगे, लेकिन विदाउट मार्केट इंप्लीमेंटेशन आपको कोई अमाउंट नहीं देने वाला, और जो अमाउंट मिल रहा था उसमें परसेंटेज ज़्यादा थी, तो they are not agree to give their shares in that amount. तो अब क्या हुआ कि वहाँ पे प्रॉब्लम्स आनी शुरू हुई। वहाँ पे जब marketing के लिए मुझसे डिस्कस करा गया तो I ask for the budget कि आपका बजट कितना है और आपको क्या रिजल्ट चाहिए, and for that budget they ask me कि कितना लग जाएगा यार और आप हमें बताओ, हम अरेंजमेंट करते हैं। तो आप ये सोचो 10-15 लाख रुपए आप लगा के बैठे हो और आपका क्वेश्चन, आप इस क्वेश्चन का आंसर अगर marketing के लिए ये कह रहे हो कि हम सोचते हैं इस बारे में, वहाँ पे थोड़ा सा आपके लिए प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। थर्ड थिंग is उन्होंने मनी को अपने मैनेज नहीं करा। उन्होंने क्या करा, उन्होंने इक्विपमेंट्स लिए। देखो मैं ये मानता हूँ कि लेने ज़रूरी थे, आपको लेना चाहिए था, लेकिन आपको EMI भी आपके पास एक इतना अच्छा ऑप्शन है, आप क्या करते उस पैसे को सेव कर सकते थे एक साल के लिए और उस पैसे से marketing के लिए आप इन्वेस्ट कर सकते थे। फोर्थ थिंग क्या हुआ, टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए कि उनके पास एक ऐप डेवलपर उनका डायरेक्टर था, तो उन्होंने क्या करा, डायरेक्ट ऐप लॉन्च कर दी। उनके जो कॉम्पिटिटर थे वो क्या कर रहे थे, ऐप पर काम कर रहे थे। उन्होंने क्या करा, उन्होंने सोचा कि हम भी एक ऐप लॉन्च करते हैं स्टार्टिंग में ही, और हम क्या करेंगे कि हमारे पास भी बच्चे आएंगे और हम इस तरीके से अपने business को रन आउट कर सकते हैं। लेकिन गाइज आपको ये सोचना चाहिए कि जो कॉम्पिटिटर है वो कितना बड़ा है और वो किस स्टेज पे है, उसका आज कौन सा चैप्टर चल रहा है और आपका कौन सा चैप्टर चल रहा है, ये आपको देखना इंपॉर्टेंट है। आपका अभी फर्स्ट चैप्टर भी स्टार्ट नहीं हुआ है और आप कंपिटिट कर रहे हो उसको जो ऑलरेडी 50 या 20 चैप्टर पे चल रहा है अपनी business के। तो आप ये सोचो आप कैसे कंपिटिट कर सकते हो। आपको तो एक माइक्रो नीश निकालनी चाहिए जिसमें आपको वर्क करना था। आपको पर्टिकुलरली जस्ट फॉर एग्जांपल अगर अलीगढ़ की बात करें तो AMU और जामिया एंट्रेंस के बच्चे यहाँ बहुत हैं, उसको पर्टिकुलर नीश डिसाइड करके उस पर काम करना चाहिए था। बहुत सारे बच्चे एंट्रेंस पे काम करते हैं, बहुत सारे बच्चे एंट्रेंस देने आते हैं, तो आपका तो startup उसको लेके होना चाहिए था।
आपने क्या करा, आपने उनको टारगेट करा जो ऑलरेडी बहुत बड़े बड़े जायंट्स बैठे हुए हैं वहाँ पे, तो आपका तो कंपटीशन बहुत बड़ा हो गया। कि बात यहाँ पे पैसे की नहीं होती कि आप 99 में बेच रहे हैं या 199 में बेच रहे हैं, वो एक फैक्टर है, लेकिन अगर किसी को क्वालिटी नहीं मिलेगी या किसी को आप पे ट्रस्ट नहीं है तो वो आपसे 99 रुपीज़ भी नहीं देगा, 99 नहीं, आपको वो 1 रुपया भी नहीं देगा, और 1 रुपया छोड़िए वो आपको फ्री में अपना टाइम ही नहीं देगा। अब देखो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई कि खाली product banana is not only enough. खाली प्रोडक्ट बना के उसको मार्केट में लॉन्च करना विदाउट एनी प्लानिंग वो काफ़ी नहीं है। आपको समझ में आया होगा ये जो 3-4 गलतियां हैं वो कितना कितना बड़ा लॉस दे सकती हैं। और ये सब आता है एक्सपीरियंस है। पहले आप अपने business को टाइम दें, स्टार्टिंग करने के लिए कुछ इनिशिएट लें। आप ये ना सोचें पैसा है आपके पास अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी आप स्टार्ट कर सकते हैं अपने बेसिस पे। आप दूसरे के बेसिस पे स्टार्ट ना करें business, पहले अपने बेसिस पे स्टार्ट करके देखें। तो गाइज I hope so आपको इस Case Study में मज़ा आया होगा समझने में, सुनने में। हो सकता है आप भी कोई business स्टार्ट करना चाहते हो तो ये सब गलतियां आपको नहीं करनी है। आपको प्रॉपर प्लानिंग, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन, इसीलिए कहता हूँ ब्रांड डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत वैल्यू रखता है। तो I think so आपको खूब मज़ा आया होगा। इसकी अगली एक वीडियो और बनाऊंगा मैं, जिसमें अब मैं आपको बताऊंगा उन सारे पार्टनर्स की अब क्या थिंकिंग है और वो अब क्या कर रहे हैं। तो स्टे ट्यून्ड, अगली वीडियो आएगी जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि वो लोग अब क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Thank you.